Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की सोशल साइंस एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए International Organization की सीरीज में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट International Organization BIMSTEC के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। तो आज के सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mp board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज की जानकारी। चलिए तो जानते हैं बिम्सटेक के बारे में, आखिर ये है क्या बिम्सटेक। तो सबसे पहले तो बात आती है इसके फुल फॉर्म की। क्या है इसका full form? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic corporation. क्या है, एक बार फिर से रिपीट करते हैं, bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic corporation. ये बात हो गई बिम्सटेक के फुल फॉर्म की। अब ये है क्या, देख लेते हैं। यह एक क्षेत्रीय बहुपक्षीय संगठन है तथा बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती और सीमावर्ती। बंगाल की खाड़ी कहाँ है? अगर हम भारत के संदर्भ में देखें तो हमें बंगाल की खाड़ी कहाँ दिखाई देती है? यहाँ पर ये एरिया कौन सा है? बंगाल की खाड़ी का है, ठीक है। इधर है अपनी बंगाल की खाड़ी और इधर क्या है भैया बताओ? पश्चिम की तरफ क्या है? अरब सागर होता है, होता है कि नहीं होता है? दक्षिण में क्या होता है? हिंद महासागर होता है। क्लियर है बात? हाँ, तो हम बात करेंगे यहां पर सिर्फ बंगाल की खाड़ी की। क्यों करेंगे? क्योंकि यह बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती और समीपवर्ती क्षेत्रों में स्थित इसके सदस्य देश हैं। इसके सदस्य देश कौन-कौन से हैं? जो बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती इलाकों में आते हैं और समीपवर्ती इलाकों में आते हैं, वो इसके सदस्य हैं जो क्षेत्रीय एकता का प्रतीक है, यानी कि एक क्षेत्र में आते हैं। किसके क्षेत्र में? bay of bengal, यानी कि बंगाल की खाड़ी के क्षेत्र में आते हैं, इसलिए क्षेत्रीय एकता का प्रतीक है। एक बात तो क्लियर हो गई कि बंगाल की खाड़ी के आसपास के जो देश हैं वो इसके सदस्य देश हैं। अब कौन-कौन से ऐसे सदस्य हैं, देश हैं जो बंगाल की खाड़ी के आसपास आते हैं, देख लेते हैं भैया।
तटवर्ती और समीपवर्ती, ठीक है, यानी कि तट के आसपास होना चाहिए और उसके पास में भी होना चाहिए। देखें भाई, तो देखो ये एक तो हो गया अपना ये नेपाल, नेपाल, ओके, देखें ये हो गया नेपाल, ये हो गया भूटान, ये हो गया इंडिया, ये हो गया बांग्लादेश, ये हो गया म्यांमार, ये हो गया थाईलैंड, ये हो गया श्रीलंका। ऑल राइट, कितने हो गए भैया? ये हो गया एक, ये हो गया दो, तीन, चार, पांच, छह और सात। यानी कि बिम्सटेक में कुल कितने सदस्य देश हैं? सात सदस्य देश हैं। देख लेते हैं इसके सात सदस्यों में से पांच दक्षिण एशिया से हैं। कौन-कौन से वो पांच देश हैं जो दक्षिण एशिया से हैं, जिनमें शामिल हैं बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल और श्रीलंका। ये आते हैं दक्षिण एशिया में। जब हम एशिया महाद्वीप की बात करें तो ये एशिया महाद्वीप के दक्षिण में स्थित है, ठीक है, क्योंकि भारत भी कहाँ स्थित है, यहां से यहां तक की अगर हम बात करें तो हमें पूरा एशिया महाद्वीप दिखाई देता है, ठीक है। और भारत की स्थिति कुछ इस तरीके से एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में दिखाई देती है। अब दो कौन-कौन से देश हैं जो दक्षिण पूर्वी एशिया से हैं? दक्षिण पूर्वी एशिया यानी कि ये हो गया पूरब, ये हो गया दक्षिण, और उसके बीच में जो देश आएंगे वो होंगे कैसे देश? दक्षिण पूर्वी एशिया में होंगे। तो दो देश म्यांमार और थाईलैंड कहां से हैं? दक्षिण पूर्वी एशिया से हैं। तो टोटल कितने सदस्य देश हो गए इसके? सात हो गए। चलिए अब देखें आगे की कहानी। बिम्सटेक की उत्पत्ति कहां से होती है, कैसे होती है, इसको भी जान लेते हैं। तो यह उपक्षेत्रीय संगठन वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में 1997 में बैंकॉक घोषणा, बैंकॉक कहाँ है? थाईलैंड में, तो बैंकॉक घोषणा के माध्यम से अस्तित्व में आया। प्रारंभ में इसका गठन चार सदस्य राष्ट्रों के साथ था, ठीक है, पहले सात नहीं थे, पहले चार ही थे, ठीक है। जब इसका गठन हुआ था, जब इसकी स्थापना हुई थी, तो उस समय इसका नाम था BISTEC, जिसमें क्या क्या है? बांग्लादेश, बी फॉर हो गया बांग्लादेश, I for हो गया इंडिया, एस फॉर हो गया श्रीलंका, टी फॉर हो गया थाईलैंड, और इकोनॉमिक कॉरपोरेशन यानी कि आर्थिक सहयोग। जब इसका गठन हुआ था तब कितने देश थे? चार देश थे। अब एक बात हमें समझ में आती है कि भारत इसकी स्थापना के समय से ही इसका सदस्य देश रहा है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में म्यांमार के शामिल होने के बाद इसका नाम बदलकर B I M S T E C कर दिया गया, क्योंकि म्यांमार भी शामिल हो गया तो एम को भी जोड़ दिया। क्लियर हो गई बात यहां तक की, ठीक है। तो बिम्सटेक की उत्पत्ति कैसे होती है, कितने सदस्य देश पहले इसमें थे, वो बात भी हमने जान ली। अब जानते हैं इसके उद्देश्य के बारे में। तो देखें, क्षेत्र में तीव्र आर्थिक विकास हेतु वातावरण तैयार करना, ठीक है। जितने भी इसके सदस्य देश हैं तो सातों सदस्य देश में तीव्र आर्थिक विकास हेतु वातावरण तैयार करना, सहयोग और समानता की भावना विकसित करना, जितने भी इसके सात देश हैं उनमें सहयोग समानता की भावना का डेवलप करना, सदस्य राष्ट्रों के साझा हितों के क्षेत्रों में सक्रिय सहयोग और पारस्परिक सहायता को बढ़ावा देना, सातों सदस्य देश हर क्षेत्र में एक दूसरे का सहयोग करें और हेल्प करें। शिक्षा, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, एजुकेशन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इन सब क्षेत्रों में एक दूसरे का यानी कि सदस्य देशों का एक दूसरे को पूरा सहयोग प्राप्त हो। तो ये है बिम्सटेक के उद्देश्य। अब सिद्धांत की बात करें तो समान संप्रभुता, क्षेत्रीय अखंडता, राजनीतिक स्वतंत्रता, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप ना करना, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व और पारस्परिक लाभ, ये है बिम्सटेक के सिद्धांत या प्रिंसिपल, जिन प्रिंसिपल को सातों सदस्य देश फॉलो करते हैं। अब बिम्सटेक के संस्थागत तंत्र कौन-कौन से हैं? तो सबसे पहली बात तो ये होती है कि बिम्सटेक का शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाता है, वहां सभी सदस्य देश इकट्ठा होते हैं और आगे कैसे काम करना है उस पर चर्चा करी जाती है। मंत्री स्तरीय बैठक भी होती है इनकी, फिर वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक भी होती है, बिम्सटेक के जो सीनियर ऑफिसर्स हैं उनकी बैठक भी होती है। बिम्सटेक का कार्यकारी समूह है, व्यापार मंच तथा आर्थिक मंच। तो ये है इसके बिम्सटेक के संस्थागत तंत्र यानी कि इंस्टीट्यूशनल सिस्टम्स। ऑलराइट, चलिए तो उद्देश्य भी जान लिए, संस्थागत तंत्र को भी जान लिया। अब बिम्सटेक के सामने क्या कुछ चुनौतियां भी हैं? जी हाँ, हर व्यक्ति के सामने चुनौतियां होती हैं, हर इंस्टीट्यूशन के सामने चुनौतियां होती हैं। जहां डेवलपमेंट की बात आती है, ठीक है, तो वहां पर ऐसा नहीं कि सब चीजें एकदम सकारात्मक रूप से चलें, चुनौतियों का सामना भी करना ही पड़ता है। तो देखें, चुनौतियां यह है कि बैठकों में निरंतरता का अभाव, लगातार बैठकें नहीं हो पाती इसकी, ठीक है, कि एक फिक्स टाइम हो, इस फिक्स टाइम में हर बार बैठक होनी ही हो, ये चुनौती है। सदस्य राष्ट्रों द्वारा बिम्सटेक की उपेक्षा करी जाती है, इसका कार्य क्षेत्र बहुत बड़ा है। सदस्य राष्ट्रों के बीच द्विपक्षीय मुद्दे भी हैं जिनको सुलझाना आसान नहीं है। मुक्त व्यापार समझौते का अभाव है और आर्थिक सहयोग हेतु अपर्याप्त धन है, यानी कि पर्याप्त धन बिम्सटेक के पास नहीं है कि वो एक दूसरे देश का सहयोग कर सकें। तो इन सब चुनौतियों का सामना वर्तमान में बिम्सटेक को करना पड़ रहा है।
ऑलराइट, तो बिम्सटेक क्या है, कब इसकी स्थापना हुई, कौन से इसके सदस्य देश हैं, क्या इसके कार्य हैं, क्या इसके उद्देश्य हैं, क्या इसके सिद्धांत हैं, क्या इसके संस्थागत तंत्र हैं और कौन-कौन सी इसके सामने चुनौतियां हैं, इतना सब कुछ हमने आज के सेशन में जाना। तो मिलते हैं जल्दी ही अगले सेशन में इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ, एक नई जानकारी के साथ। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री में आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.